सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दबाएं बेल आइकन ताकि हमारी हर वीडियो आप सबसे पहले देख सकें नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल ग्यान की गंगा में आप लोगों का स्वागत है और मैं आप लोगों का बहुत भष़ धन्यवाद करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया और आजी मेरे 5000 सस्क्राइबर अभी पुरे हुए हैं और मैं आसा करता हूँ कि मैं इसी तरह की वडियो आप लोगों के सामने लाता रहूंगा तो मैं फिर से आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ और जो आज का मेरा यह वीडियो जो मैं बनाने जा रहा हूँ बहुतरीं इंट्रेस्टिंग है आप लोग इस वीडियो को लाश तक देख़ आई होप की मेरा यह वीडियो आप लोगों को जरूर अच्छा लगेगा जो आज का टॉपिक है वह है प्यार में असली चैलेंज क्या है इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो लोग प्यार करते हैं उनको अपने प्यार को बनाए रखने के लिए क्या-क्या कर है जिसका सामना होते ही हमारी जिन्दगी colorful हो जाती है हर इंसान प्यार को पाने के लिए काफी मेहनत करता है सबर करता है तब उसको उसका प्यार मिलता है और कई लोगों को ये सब करने के बावजुद भी प्यार नहीं मिलता तो आज हम जानेंगे कि प्यार में असली चैलेंज क्या होता है यहाँ चैलेंज से मतलब किसी रेस या खेल से नहीं बलकि अपने प्यार को बरकरार रखने के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं यह विसे इस बात से संबन्दित है जब आपको आपका प्यार मिल जाता है और फिर अचानक दो महिने, तीन महिने या छे महिने या एक साल के अंदर ब्रेक अप हो जाता है आखिर इसकी वज़ा क्या है या सोचने वाली बात है आप सभी लोग यह बात सोचते होंगे कि हमेशा ऐसा होता है कि जो first impression होता है आप लोग जब प्यार करना start करते हैं किसी को चाहते हैं तो वो वाली feeling और प्यार करने के बाद या प्यार आपको मिल जाता है उसके बाद जो feeling होती है वा काफी उसमें different आ जाता है तो आखिर इसकी वज़य क्या है कहीं न कहीं लड़के तथा लड़की के बी प्यार का कम होना ही इसकी सबसे वड़ी वज़य होती है जो पहले वाली feeling की बात आती है वो तु बिलकुल रहती ही नहीं है जब तक किसी को प्यार नहीं मिला रहता तो कहता है कि अगर वो मुझे मिल जाए तो मैं उसके लिए ये करूँगा वो करूँगा पर प्यार मिलने के बाद या सारी बातें या सारे वादे भूल जाते हैं लोग आप लोगों को एक सच्चाई यह बता दूँ जिंदगी में जो प्यार इंसान को नहीं मिलता वही उसे सच्चा प्यार लगता है पर जो प्यार उसे मिल गया है उसकी कीमत को वो नहीं समझता आप अपनी इच इशाओं से समझोटा कर लिजिए, देखिये फिर जिन्दगी में प्यार ही प्यार होगा, और मेरा विश्वास कीजिए आप जिन्दगी में कभी उडास नहीं रहेंगे, तो I hope कि मेरा आज का विडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, अगर आप लोगों को मेरा आज का व तो आप डिस्क लाइक भी कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों खुश रहिए प्रसन रहिए धन्यवाद